कल वर्ल्ड कैंसर डे है और इस वक्त हम हैं उत्तर प्रदेश के राज्यपाल राम नाईक जी के साथ। सर, ईटीवी में स्वागत है आपका। प्लीज़।
कैंसर के बारे में लोगों के मन में बहुत डर रहती है, लेकिन विज्ञान ने बहुत प्रगति की है। अब मुझे भी 25 साल के पहले कैंसर हुआ था। 9 महीने मैं कैंसर से बीमार था, लेकिन मेरी मजबूत इच्छा शक्ति, मेरे परिवार का सहयोग और विज्ञान के प्रगति से जो दवाएं मुझे केमोथेरेपी दे रहे थे, तो इसके कारण मैं ठीक हो गया। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि अब इसके 25 साल हो गए हैं और कैंसर के पहले जिस क्षमता से मैं काम करता था, अब 25 साल हुए, मतलब मेरी इस समय पर उम्र 85 की है, फिर भी मैं पहले जैसे काम करता हूँ। तो बाकी के पहले जैसी बीमारियाँ, बुखार आया, सर्दी आई, वैसे ही अभी कैंसर है, ऐसा समझकर व्यवहार करना चाहिए, दवा लेनी चाहिए, नियमितता से लेनी चाहिए और जो डर मन में आती है वो डर को पहले भगाना चाहिए। और साथ ही साथ इसके लिए थोड़ा खर्चा आता है, खर्चा जब ज़्यादा आता है तब उसके लिए सहयोग देने वाले भी अलग-अलग, मुख्यमंत्री के निधि से कुछ मिलता है, प्रधानमंत्री के निधि से कुछ मिलता है, सामाजिक संस्था भी कैंसर के ट्रीटमेंट को ज़्यादा खर्च आता है, इस भूमिका में कुछ मदद करती रहते हैं। तो हिम्मत के साथ उस बीमारी के साथ लड़ना चाहिए। और मैं आपको बताऊं, मैं जब ठीक होकर फिर से मैंने काम शुरू किया तो उस कार्यक्रम में अटल बिहारी वाजपेयी जी आए थे, क्योंकि मैं सांसद था और संसद में मैं भारतीय जनता पार्टी का मुख्य सचेतक था। तो वाजपेयी जी ने मुझे कहा था, फिर से आप काम शुरू जब करेंगे तो मैं आऊँगा और आपके कार्यक्रम में मैं आऊँगा। वो आए और उन्होंने सबके सामने कहा कि भाई इतने हज़ारों लोग जो आए हैं, वह मैं जानता हूँ कि मुझे सुनने के लिए आज नहीं आए हैं, तो मुझे वो रामभाऊ कहते थे, तो रामभाऊ को देखने के लिए आए हैं। इसलिए जो सभी कैंसर से पीड़ित लोग होते हैं उनको मैं हमेशा कहता रहता हूँ कि हिम्मत कभी ना हारो, और इसलिए लड़ना चाहिए कैंसर के विरोध में, उस पर हम जीत पा सकते हैं। मुझे दो पुत्रियां हैं। बड़ी पुत्री उसका नाम डॉक्टर निशिगंधा, उसने रिसर्च से, कैंसर रिसर्च से पीएचडी पूरी की थी और उसको उन दिनों में राष्ट्रपति के ओर से यंग साइंटिस्ट अवार्ड भी मिला था। वो अकेली फ्रांस में रहती थी और मैं जब बीमार था उस समय पर वो वहाँ थी, लेकिन वहाँ से वो मुझे कहती थी कि अभी आपका तीन केमोथेरेपी हो गई है, अभी चौथी है, नौ केमोथेरेपी पूरे होंगे तो आप काम पर आ जाएंगे। कैंसर के बीमारी और चरैवेति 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 का अर्थ जो है उसका अर्थ है चलते रहो चलते रहो। चरैवेति का जो अर्थ है वो बहुत महत्व का है। एक ऐतरेय ब्राह्मण करके एक संस्कृत ग्रंथ है, तीन चार हजार साल पुराना, उसमें एक कल्पना ऐसी है कि इंद्र राजा को सलाह देता है कि कैसा रहना चाहिए। तो दो श्लोक है। पहला श्लोक ये कहता है कि जो बैठा है उसका भाग्य भी बैठ जाता है, जो सोया है उसका भाग्य भी सो जाता है, और जो खड़ा हो गया उसका भाग्य भी खड़ा हो जाता है, लेकिन जो चलता है उसका ही भाग्य चलता है, और इसलिए चलते रहो चलते रहो। आगे का अब जोश तो मैंने अब तक देखा नहीं है, लेकिन अखबारों में काफ़ी उसके बारे में पढ़ा है। लेकिन सेना का जो देश के प्रति और अपने कर्तव्य की निष्ठा, सेना का काम लड़ने का होता है और लड़ना ऐसे ढंग से, तो जिस सब पद्धति से अपने सेना ने जाकर पाकिस्तान के यहाँ जाकर हमला किया और बदला लिया, मुझे लगता है कि देशभक्ति का वह जोश है। और जो भी वो पिक्चर देखता है, मैंने अब तक नहीं देखा है, लेकिन जो भी देखता है वह कहता है कि भाई अपने में ऐसा ही जोश आना चाहिए। एक बड़ी बात है कि मुझे कल ही मुख्यमंत्री जी ने बुलाया है, वो सभी विधायकों को ये पिक्चर दिखा।